नमस्कार मैं हूँ यासमीन बॉलिवुड अभिनेता सुशान सिंग राजबूत ने रवेवार को आत्मात्यागर लिए उनका शव मुंबई के बांदरास्तित उनके अपार्टमेंट में फासी के फंदे से लटका हुआ मिला महस 34 साल के उम्र में उनकी आत्मत्या की खबर पर किसी को यकिन नहीं हो रहा है जहां एक तरफ फैंस अपने सवालों का जवाब ढूनने की कोशिश कर रहे हैं वहीं दूसरी तरफ बॉलिवुड से जुड़े सेलेब्रिटी सोशल मीडिया के सरी अपना दुख सहिर कर रहे हैं लेकिन इसी बीच आक्टरस दिपिका पादुकोन सुर्खियों में आ गई है वो अपने एक पोस्ट के वज़े से सोशल मीडिया पर लोगों के निशाने पर आ गई है दरसल हुआ कुछ ऐसा कि दिपिका पादुकोन ने सुशान्द की मौत पर इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट शेयर की थी इस पोस्ट में सुशान्द के लिए ना तो कोई शद्धांजली थी और ना ही उनका नाव दिपिका का ये पोस्ट मेंटल हेल्थ को लेकर था इस पोस्ट में उन्होंने लिखा था एक ऐसे इंसान के तौर पर जिसने मेंटल इलनस जैसी परिशानी को खुद जेदा है मैं लोगों तक पहुचने की बात पर जितना जोर डालो उतना कम है बात करें, समबाद करें, जाहिर करें और मदद मांगें याद रखें कि आप अकेले नहीं हैं, हम सब इसमें आपके साथ हैं और सबसे जरूरी ये बात याद रखनी हैं कि उमीद बाकी है इस पोस्ट का स्क्रीनशोट लेकर सोशल मीडिया पर लोग दिपिका पादुकोन पर नाराज होते दिख रहे हैं एक यूजर ने दिपिका के इस पोस्ट को लेकर कहा वही एक दूसरे यूजर ने लिखा यूजर ने आगई दिदी इसके लावा एक और यूजर ने लिखा यहां एक तरफ कई लोगों ने दिपिका के इस पोस्ट पर नाराज की सहर की है वही कही लोग उनके सपोर्ट में भी आ गए है उन्होंने दिपिका की कही हुई बातों की गंबिरता को समझते वे उनकी तारीफ की है और उन्हें ट्रोल करने वाले लोगों की बातों को बक्वास बताया है बतादे कि सुशान सिंग राजपूत की आत्मत्या पर कई बॉलिवूड स्टार्स ने अपना दुख साहर किया जिन में सल्मान खान, अक्षे, शारुक और अजदेव गंजेस स्टार्स शामिल हैं प्राइब राजब जिन में स्टार्स बात्मत्रों प्राइब रखिए इन्हें बात्या अजदेवागों की आत्मत्रों स्टार्स